जिसको जो देना हो दे देना गुरुवर, जिसको जो देना है दे देना गुरुवर, मुझको एक वादा दे देना। जिसको जो देना है दे देना गुरुवर, मुझको एक वादा दे देना। जब अंत समय हो तो आसपास साधुओं का मंडल हो। जब मेरा अंत समय हो तो आसपास साधुओं का मंडल हो। एक हाथ में पीछी और एक हाथ में कमंडल हो। एक हाथ में पीछी।
बजाओ जोरदार तालियाँ।
आज के आदमी के पास सब कुछ है, सिर्फ़ एक चीज़ की कमी है। क्या चीज़ है वो? वो है संतोष। कहते हैं, चाह तो पूरा की जा सकती है, लेकिन इच्छा कभी पूरी नहीं की जा सकती। जब हाथ भर सकता है तो कामना किसकी रहती है? बाल्टी भरने की। पेट रोटी से भी भर सकता है, लेकिन इच्छा क्या है? हलवा पूड़ी की। संसार में दो तरह के लोग होते हैं। संसार में दो तरह के लोग होते हैं। एक वह लोग जो हमेशा कहते हैं और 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 क्या है? और ही सब चीज़ों की जड़ है, सब दुखों का कारण है, और ही जीवन में असंतोष पैदा करता है, और ही हमें सतमार्ग पर बढ़ने नहीं देता। लेकिन आचार्य कहते हैं, और को छोड़कर बस की ओर पीछे भागो। बस वो नहीं जिसमें हम सफ़र करते हैं, बस वो है जिससे संतोष कहा गया। आज हमारे पास कितना भी धन हो, फिर भी हम कहाँ जाते हैं? हम ज्योतिष के पास जाते हैं। ज्योतिष के पास जाकर क्या कहता है आदमी? बाबा जी मेरा हाथ देख दो, कब काम चलेगा, कब पैसा आएगा। वह रे आदमी अपने भाग्य को हाथ की मुट्ठी में तलाशता है। वाह रे आदमी अपने भाग्य को हाथ की मुट्ठी में तलाशता है। जब प्यास दो बूंद से बुझ सकती है, जब प्यास दो बूंद से बुझ सकती है, लेकिन हवस समुद्र की करता है। एक दृष्टांत के माध्यम से समझना, एक बार नारद जी इंद्रलोक में बैठे। उन्होंने सोचा, आज मध्य लोक की सैर करके आते हैं। हमने सुना है हस्तिनापुर में हर साल विधान होता है। नारद जी ने सोचा, चलो आज मध्य लोक में चलते हैं। नारद जी चल दिए। सुबह सुबह का समय था, नारद जी जा रहे हैं, रास्ते में एक भिखारी मिल गया। भिखारी का काम क्या रहता है? मांगने का। भिखारी ने नारद जी के आगे कटोरा कर दिया, बोला कुछ दे दो। नारद जी बोले, क्या रे भिखारी, मैं तो सोच के निकला था भी हस्तिनापुर जाऊंगा तो बड़े बाबा के दर्शन करूंगा, विधान में बैठूंगा, लेकिन रास्ते में तुम मिल गए। मैं खुद फकीर हूं, मैं तुम्हें क्या दूंगा? भिखारी बोला, नारद जी कुछ तो दे दो। मैंने सुना है भी आपसे बड़े बड़े विद्याधर राजा मांगते हैं, आप सबका खजाना भर सकते हो, तो मुझे कुछ नहीं दे सकते। अब नारद जी तो नारद जी, उन्होंने बोला, भैया मेरे एक दो रुपए से तुम्हारी भूख मिटने वाली नहीं है। मेरे एक दो रुपए से तुम्हारा क्या होगा? चलो मैं तुम्हें ले चलता हूं, आज मैं तुम्हारी गरीबी दूर कर दूंगा। भिखारी ने कहा, नारद जी क्या आप सच बोल रहे हैं? मेरी गरीबी सच में दूर कर दोगे? नारद जी ने कहा, हां आज तुम चलो। भिखारी ने बोला, कहां जाना है? नारद जी क्या बोलते हैं? स्वर्ग जाना है। भिखारी कहता है, नहीं नहीं नहीं, स्वर्ग नहीं जाऊंगा, स्वर्ग तो मरने के बाद जाते हैं। नारद जी बोले, मैं बोल रहा हूं ना, चलो। भिखारी फिर मना करता, बोला मैं नहीं जाऊंगा। नारद जी बोलते हैं, ठीक है भैया, तुम्हें मैं जीते जी लेके जाता हूं, तुम चलने वाले बनो।
भिखारी ने सोचा, चलो जब बार बार बोल रहे हैं तो एक बार स्वर्ग भी देख आते हैं। दोनों स्वर्ग की ओर चल देते हैं। स्वर्ग की ओर जा रहे हैं। स्वर्ग में सौधर्म इंद्र का दरबार लगा है। भिखारी ने देखा, भिखारी का मन खुश हुआ। आगे गया तो दोनों कुबेर के पास पहुँचे। कुबेर के पास पहुँचे तो कुबेर जी बोले, नारद जी, आज सुबह सुबह कैसे आ गए? तुम तो आए ठीक है, पर इसको कहाँ ले आए? ये कौन है? नारद जी बोले, महाराज, ये एक भिखारी है, भीख मांग रहा था, इसकी गरीबी दूर कर दो। कुबेर जी बोले, नारद जी, ये आदमी है, अगर ये पाँच मिनट और यहाँ पर रुका तो स्वर्ग को भी नरक बना देगा। नहीं महाराज, आप इसकी गरीबी दूर कर ही दो। अब भिखारी तो भिखारी, भिखारी ने नारद जी को कान में कहा, क्या कहता है भैया, एक बात बताओ, ये जो तुम्हारे महाराज हैं मेरा कटोरा तो भर देंगे ना? नारद जी बोले, ये कुबेर हैं, कुबेर। जब भगवान का जन्म होता है तो करोड़ों रत्नों की वर्षा करते हैं। इनके खजाने में इतना धन है जिसकी कोई गिनती नहीं है, तो तुम्हारा कटोरा क्यों नहीं भरेंगे? कुबेर जी बोले, नारद जी, अभी भी सोच लो, ये तुम्हारी सबसे बड़ी गलती है, तुम इसको यहाँ पर लेके आए हो। फिर भिखारी ने बोला नारद जी को कान में, क्या यह सच में मेरा कटोरा भर देंगे? बोला, नारद जी बोले, भैया ज़्यादा दिमाग नहीं लगाओ, कुबेर जी को गुस्सा आ गया तो वहीं पर भेज देंगे जहाँ से आए हो। भिखारी चुप रहा। कुबेर जी ने अपने सैनिकों को बुलाया और कहा, जाओ अंदर से दो तीन थाल हीरे मोतियों के ले आओ। हीरे मोतियों के थाल आए, भिखारी के कटोरे में डाले, कटोरा अभी भी खाली।
कुबेर जी भी हैरान परेशान और नारद जी भी हैरान परेशान। कुबेर जी बोले, मैंने तुम्हें कहा था ये आदमी है आदमी। नारद जी बोले, महाराज मैं नहीं जानता, अब मैं इसे लेके आया हूं, इसका कटोरा तो आप भर ही दो। इसने मेरे से रास्ते में दस बार पूछा है, क्या तुम्हारे कुबेर जी मेरा कटोरा भर देंगे? और मैंने दस बार इसको आश्वासन दिया है, तुम्हारा कटोरा भर कर ही जाएगा। सुबह से लेकर शाम हो गई, अंदर से स्वर्ण के थाल आ रहे आ रहे, आते जा रहे। अब जो सैनिक हैं वो भी थक गए, लेकिन भिखारी का कटोरा भरने वाला नहीं था। कुबेर जी ने भिखारी को बुलाया और कहा, अरे सुन, तूने कटोरे में कहीं छेद तो नहीं किया है? भी कहीं यहां का धन सारा अपने घर की छत पर फेंक रहा हो और जाकर उठा ले। उसने कहा, नहीं महाराज, कटोरा तो कटोरा है। कुबेर जी ने फिर नारद से कहा, नारद मैंने तुम्हें पहले भी कहा था ये आदमी है। अब नारद जी को गुस्सा आया। नारद जी भिखारी को साइड पर ले गए और बोले, ए भिखारी, क्यों मेरी बेइज्जती करवा रहा है? क्यों मेरी बेइज्जती करवा रहा है? क्या है तेरे कटोरे में? एक दिखा कटोरा। कटोरा देखते हैं तो कहते हैं, ये कटोरा तूने कौन सी फैक्ट्री में से बनवाया है? कौन सी फैक्ट्री में से लाया है? कटोरा भरने का नाम ही नहीं ले रहा। भिखारी कहता है, नारद जी, ये कटोरा किसी फैक्ट्री में नहीं बना है, मैं भीख मांगता हूं। एक दिन शमशान घाट में से जा रहा था, शमशान घाट में एक चिता जल रही थी। चिता जल जाने के बाद एक खोपड़ी बची थी, मैं खोपड़ी ही उठा लाया। महाराज, ये खोपड़ी है, ये कटोरा नहीं है, खोपड़ी है, ये कभी भरने वाली नहीं है। इसीलिए हमारे आचार्य कहते हैं, अपने जीवन में और कुछ ला सको ना ला सको, लेकिन एक संतोष अपने जीवन में अवश्य लाएं। बोली द्वादशांग जिनवानी माता की।
की जय। चंदन भैया जी।